गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। कल जो है आप लोगों को क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से फोर्टी तक का होमवर्क दिया गया था स्टूडेंट। आज जो है इस वीडियो में हम लोग जो है इसका आंसर विद एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो स्टूडेंट आइए स्टार्ट करते हैं। Student question number thirty one, danger always involves. तो स्टूडेंट डेंजर ऑलवेज इन्वॉल्व्स। तो student option A enemy, option B fear, option C attack, option D help. तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जो है आप लोगों को ऑप्शन बी हो जाएगा, फियर हो जाएगा स्टूडेंट, क्योंकि डेंजर में क्या होता है, हमेशा जो है फियर इन्वॉल्व होता है। डेंजर का जब भी बात होता है तो उसमें क्या होता है, ऑटोमेटिक जो है फियर इन्वॉल्व हो जाता है स्टूडेंट, जिसको हम लोग भय बोलते हैं हिंदी में। अब जो है thirty two, question number thirty two, controversy always involves. तो स्टूडेंट ऑप्शन ए है dislike, option B passion, option C injustice, option D disagreement. तो स्टूडेंट कंट्रावर्सी यानी कि विवाद, तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा, डिसएग्रीमेंट हो जाएगा, क्योंकि विवाद क्या होता है, मतभेद से होता है स्टूडेंट, असहमति से होता है, इसलिए डिसएग्रीमेंट से क्या होता है, कंट्रावर्सी का जन्म होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्टी टू का डी हो जाएगा। A child must have had, तो स्टूडेंट इसमें क्या है, थर्टी थ्री का क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए है फ्रेंड्स है, ऑप्शन बी है टॉयज है, और ऑप्शन डी है एजुकेशन है। तो स्टूडेंट इसमें ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी, ये सब क्या है, ये सब जो है पेरेंट्स, ये क्या है, सेकेंडरी है स्टूडेंट। सबसे पहले क्या इसमें जो है पेरेंट्स क्या है, इसके लिए जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो स्टूडेंट इसमें थर्टी थ्री क्या हो जाएगा, थर्टी थ्री का क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, थर्टी थ्री का ऑप्शन सी हो जाएगा। अब जो है student type four always found, तो स्टूडेंट इसमें जो है थर्टी फोर में जो है which one of the following is always found in wonder. तो स्टूडेंट ऑप्शन ए लंबर है स्टूडेंट, ऑप्शन बी जो है रस्टिक है, और ऑप्शन सी क्राउड है, ऑप्शन डी एस्टोनिशमेंट है। तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा, वंडर में एस्टोनिशमेंट हो जाएगा स्टूडेंट, ऑप्शन डी हो जाएगा। अब जो है question number thirty five, which one of the following is always found in bravery. तो स्टूडेंट ब्रेवरी बहादुरी, तो student option A power, option B experience, option C courage, option D knowledge. तो स्टूडेंट इसमें बेस्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बेस्ट ऑप्शन जो है वो सी हो जाएगा, क्योंकि ब्रेवरी का जब बात होता है तो उसमें क्या होता है, उसमें जो है करेज जो है इन्वॉल्व रहता है, बहादुरी जो है जो है करेज। ब्रेवरी में क्या होता है? ब्रेवरी में करेज, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? करेज, साहस। अब जो है question number thirty six, which one of the following is always found in a remedy of fault, यानी कि फॉल्ट का उपचार। तो स्टूडेंट इसमें क्या है? ऑप्शन ए है रिमेडी है, ऑप्शन बी है फॉल्ट है, ऑप्शन सी है पनिशमेंट, ऑप्शन डी स्कॉल्डिंग। तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा? इसमें जो है थर्टी सिक्स का आप लोगों को बी हो जाएगा, फॉल्ट हो जाएगा, क्योंकि फॉल्ट के उपचार में क्या होता है? फॉल्ट हमेशा रहता है, तभी तो उसका उपचार होता है। अब जो है टाइप फाइव मिसलेनियस, अब जो है इसमें जो है thirty seven, question number thirty seven, यहाँ पर जो है इन इंडियन कल्चर और traditional a widow can marry her brother in law but a man can not marry the sister of his dead wife. तो स्टूडेंट इसमें option A often, option B sometimes, option C always, option D never. तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा? स्टूडेंट इसमें जो है हम लोगों का आंसर जो है बेस्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? वो बी हो जाएगा स्टूडेंट, क्योंकि ये ऐसा समटाइम्स होता है, कभी-कभी होता है स्टूडेंट। अब जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, तो if we are going early in the morning towards the south the sun will be visible at our left. तो स्टूडेंट आप लोगों को जब मैं डायरेक्शन टेस्ट पढ़ाया था तो उसमें डायरेक्शन के बारे में बताया था स्टूडेंट। यहाँ पर मैं एक बार फिर रिमाइंड कर देना चाहता हूँ स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर जैसे स्टूडेंट इस तरीके से हम लोग बताते तो ऊपर की तरफ क्या होता है स्टूडेंट? ऊपर की तरफ हम लोगों को नॉर्थ होता है और इसका अपोजिट में क्या होता है? साउथ। और ये राइट हैंड की तरफ क्या होता है? ईस्ट, और इधर क्या? वेस्ट। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो है क्या बोला गया है इंस्ट्रक्शन में कि we are go, we are going, if we are going early in the morning toward the south, तो साउथ की तरफ हम लोग जा रहे हैं, मतलब नीचे की तरफ आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो है स्टूडेंट अब क्या रहा है कि sun will be visible at our left. तो स्टूडेंट अब सन जो है मॉर्निंग में किधर राइज होता है? तो स्टूडेंट वो जो है ईस्ट के तरफ होता है, हम लोग जानते हैं स्टूडेंट। और तो ये हो जाएगा यहाँ पर सन हो गया, ये ईस्ट के तरफ हो गया क्योंकि मॉर्निंग का समय है, तो ये हो गया सन। अब स्टूडेंट हम लोग इधर के तरफ साउथ के तरफ आ रहे हैं, तो हम लोगों की ये क्या हो जाएगा, इधर की तरफ जानते हैं कि ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, यानी कि हम लोग जो है वो नॉर्थ के यहाँ पर जो है एंटी क्लॉकवाइज है, यानी कि हम लोग किधर जा रहे हैं स्टूडेंट, हम लोग जो है जो है हम लोग की किधर पड़ेगा, यानी कि लेफ्ट के तरफ पड़ेगा एंटी क्लॉकवाइज, ये जो है लेफ्ट डायरेक्शन में है। तो यहाँ पर जो है हम लोग क्या इसमें क्या हो जाएगा लेफ्ट, यानी कि ये क्या है, ऑप्शन ए ऑलवेज है, ऑप्शन बी नेवर है, और ऑप्शन सी समटाइम्स है, ऑप्शन डी ऑफन। तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑलवेज। अब जो है question number thirty nine, Deepa ten years old niece is a taller than her twelve years old son. तो यहाँ पर स्टूडेंट क्या हो जाएगा इसमें, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि Deepa's ten years old niece is a taller than her twelve years old son. तो स्टूडेंट ऐसा जैसे ऑप्शन ए है समटाइम्स है, ऑप्शन बी नेवर है, ऑप्शन सी ऑफन है, ऑप्शन डी ऑलवेज है। तो स्टूडेंट ऐसा क्या, ऐसा जो है समटाइम्स कभी कभी होता है स्टूडेंट। तो ये जो है इसमें बेस्ट ऑप्शन जो है हम थर्टी नाइन का क्या हो जाएगा, वो ए हो जाएगा। अब जो है student question last question forty, तो ये जो है Deepa is a sitting on the back seat of a Mercedes when the driver suddenly starts the Mercedes, Deepa experiences a backward force. तो student option A always, option B often, option C sometimes, option D never. तो स्टूडेंट इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जो है आप लोगों को ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा स्टूडेंट। क्यों? क्योंकि हम लोग देखते ही हैं, आप लोग जब भी गाड़ी या बस में जाते हैं तो क्या होता है, ड्राइवर जैसे ही ब्रेक लगाता है तो हम लोग क्या होते हैं, हम लोगों को एक पीछे की तरफ क्या होता है, फोर्स काम करता है। तो स्टूडेंट ये क्या क्यों होता है, ये जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया के चलते होता है। यहाँ पर जब आप लोगों को आगे क्लास में फिजिक्स में नाइन्थ में न्यूटन्स लॉ पढ़ाया जाएगा तो स्टूडेंट उसमें आप लोगों को ये बताया जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में। अब जो है स्टूडेंट आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.